बहुत बहुत स्वागत करता हूँ मैं आप सभी का दिसंबर 2018 एंग्लिश कैलेंडर का अनुसार आखरी महिने का राश्यफल जिसमें मैं बताऊंगा मेश राश्यफल का विशेश हाल और आज के वारे राश्यफल को शुरू करने से पहले मैं एक सफलता का गुरु मंतर बतान नहीं है हमारे सपनों को साथार करने के लिए पूरा ब्रह्मांट देवी देवता ग्रह नक्षत्र हम सब को आशिरवाद परदान कर रहे हैं इसलिए सपने देखो और उसे पूरे करने के लिए सिर्फ कर्म कर लिए आशिरवाद हमें इस मैंने जरू मिलेगा आप आज के ब और दुश्मनों की बात करते हुए, अंत मैं वो खास उपायबे आप सभी को बताऊंगा, जो निश्चित रूप से दिसंबर महा को यादगार महा बना देगा, अगर आप दिसंबर महीने में मुझसे परसरी मिलना चाहते हैं, तो मैं विदेश ब्रह्मन पर रहूँगा, सब उसके बाद मैं मैं मैलबन में जाओंगा, और वहां से ब्रिस्बेन, केंस, सिड्नी जाओंगा, उसके बाद निउजिलेंड का वारा सफर रहेगा, जिसमें क्वीन्स टाउन और आउकलेंड शामिल हैं, अगर आप इन शहरों और देशों में रहते हैं, और मुझसे परसरी के राहू रहेंगे, सेवन्त हाउस में स्वग रही, शुक्र आपको मालवी योग का राज योग देंगे, सभी एश्वरी देंगे, सूरिय अपना परिवर्तन कर रहें जा रहें, पंद्रा दिसमबर तक तो रहेंगे एड़ ताउस में, और उसके बाद सोला दिसमबर जहा तो रहेंगे, और तेईसमबर से मन्त एंड तक ट्वैल्थ हाउस में विराजित रहेंगे, विदेश यात्राओं के गर में, चद्रमा की बात करें, जो बड़े उलट फेर करता है, पचीस और चब्श तारिक को फोर्थ हाउस में राहू के साथ ग्रहंड दोश, छे और आज तो, तो रहेंगे, तो लिए और साध और स्वर्थ हाऊस में, फोर्ट के साथ महान गज़की बात कर्श्रियों के साथ बनाएंगे, आथ और नो तारिक को, नाइंध तारिक को श्रिक के साथ जहर विश्च दोश दोश उसमें घेतू के साथ ग्रेंट दोश और 13 और 14 को 11 ता उसमें मंगल के साथ महालक्ष्मी नामक राजयोग बनाएंगे हर बही ने आपको और मुझे आम और खास हर इंसान को कही ने कई एक दो दिन का मानस से एक तराव रहता है कुछ दूईदाएं रहती है तकलिफे रहती है उसकी डेल्ट्स में बता रहा हूं हो सके तो अपना और अपनों का खैल जरूर रखीगा चे और साथ दिसंबर को चंदरबा आठवें, सोला सतरा दिसंबर को बारवें, पच्छी सब्बेस दिसंबर को चौते रहेंगे इस समय विशेश में आपको महानसी कशांती, कोई कस्ट या पीड़ा हो सकती है शुरुवात करता हैं बिजनस एंड वेल्थ का हाल इस पूरे बिजनस के लिए आपके लिए सबसे बड़ा प्लस पाइंट है कि शुकर वही पर मालवी यूग बना रहें जो लोग डेली नीट्स का काम कर रहें, कमिशन परसेंटेस से समधित काम कर रहें, होटेल, फूड और बेवरिजेज, रिटेल का काम कर रहें उन लोगों के लिए निश्ची दूरूप से बड़ा अफसर मिलेगा, ब्रैश्पती एड़ था उसमें निश्ची दूरूप से आपके खर्चे भी बढ़ाएंगे और आमदरीकों भी बढ़ाएंगे, इस बहीने अगर आप मैनुफैक्चरिंग के कोई यूनिट डालना च हमें काम करते रहेंगे, पैतरिक संपत्ति का मसला अगर आपका है तो हल हो जाएगा और अगर नहीं है तो मसला शुरू हो भी हो सकता है, लेकिन आपको कूल रहना है, चिंतन करना है, धीरज, धैरी और संयम रखना है काम आपके सारे पूरे हो जाएगे, अगली बात, कि अ आप 10 तारिक से लेकर 15 तारिक के बीच में ये काम करते हैं तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। किसी विशेश काम में अगर आपको ट्रेवल करना है तो आप 10 से 15 तारिक के बीच में करेंगे तो आपके लिए बहुत अच्छा समय रहेगा। अब बात करते हैं job and profession की जहां तक आपके ग्रहों का प्रश्ण है तो यहां आप ये देखिए कि शनी और मंगल के बीच में आपका कर्मिस्तान भी चल रहा है यारी कर्मिस्तान में पाप करतरी दोश बना हुआ है जिस वज़े से अगर आप इसमें ने कोई job बदलना ट्रांस प्रश्ची दुरूप से बहुत अच्छा लाब मिल सकता है इस महीने शुक्र और शनी के बीच में एड़ ताउस आ चुका है तो यहां पर एक इस्तती ये बनती है कि आपका opposite sex के परती रुजान बढ़ेगा आप शादी चुदा है किसी और office में काम करने हो लिए महिला या दूसरे शहर या राज्य की यात्रा भी आपको करनी हो सकती है यह अगर आपका मान लीजे काम इस तरीके करने हैं कि यात्रा नहीं है तो अपने ही शहर में डिपार्टमेंट में दूसरे यात्राओं से आपको लाब मिलेगा तो इस वही ने बहुत आनन उठाईए सिर्फ अपने जॉब पर ध्यान दीजे बदलने की कोशिश ना करें बात करते हैं माताओं बेहन और फैमली की आपने नौबर माह में बहुत मेहनत की है दिपावली के परवगों को बनाये है बहुत खुश्यां हासिल की है दिसम्बर माह में थोड़ा सा रिलیک्स रहने का आपका मह ने रहे इस टाइम पिरिट में एक चीज़ ध्यान रखे का जब शनी और चेंदर्मा का विश्दोष बन रहा है और मंगल ट्वैल ताउस में जा रहे हैं तो वो बार बार आपको करोधी बनाने की कोशिश करेंगे कुछ लोग आपके बारे में बुरी बात करते हैं इस पर तो लाब बिलेगा इस में आपको अपने परिवार से बहुत अच्छा लाब बिलेगा और अपने फैमिली लाइफ मेरिटर लाइफ बहुत अच्छी गुसरेगे जो लोग प्यार इश्क और महपत से जुड़े हुए हैं उनका शुकर बहुत विलासेता दे रहा है ट्रेव पर काम उत्रा ही डिले और डिस्टब भी कर सकता है इस्टुडेंट की बात करें और संतान से सुख की बात करें तो निश्टी दूरूप से इस बही ने मंगल की पच्छब मिस्तान पर दृष्टी रहने की वज़े से ये 22 तारिक तक आपके पढ़ाई बहुत अच्छी रह इसका आपको ये ध्यान रखना चाहिए कि आप जब भी पहली फूरसत मिलती अपनी पढ़ाई को कंप्लीट कर ले ताकि अगर डिस्टब हो भी गए तो हम उस टाइम को कवर कर सकते हैं वरना एक तो हमने पढ़ाई नहीं की फिर हम डिस्टब बहुर हो गए तो उससे हमार तारिक तक अपने 15 दिसंबर तक पूरी पढ़ाई को निप्टा लें क्योंकि उसके बाद क्रिस्बस वेकेशन, 31st का वेकेशन ये सब चीज़ आपको डेस्टब कर सकती हैं तो बहतर है कि हम अपनी पढ़ाई को डबल डंक से कंप्लीट कर लें बात करते हैं हेल्थ एन एन इसको जड़ से खतम करने के लिए समय पर बोजन करना चाहिए जो आपके लिए बोजन सही है उसी बोजन को आपको करना चाहिए वरना आप अपना ही नुकसान कर बैठेंगे इस महीने आपका दुश्मन कोई और नहीं आपकी सेहत यापकी दुश्मन बन सकती है आपको वि बिश्टी दुरुप से बेश राश्य वाले लोगों के लिए यादकार गुज़रेगा। इससे गर में सुक, शांती और संबरती बरे रहे, संकट नहीं आएगा। तीन सोमवार तक लगातार चड़ाईए और वहीं पर बैठकर एक लोटा जल ही क्यों नहीं हो वो जरूर चड़ाना चाहिए और प्रारतना करेगा आपका महीना बहुत अच्छा गुज़रेगा। मुझे सौ परतिशत यकिन है कि आपका यह महीना यादगार गुज़रेगा, आपके हर मनो कामना पूर्ण हो, यह तो मैं इश्वर से प्रातना करता ही हूँ। आप हमारी बाकी जानकारे उग लिए ग्रहोंकाकेल.co.in website पर जाकर बहुत सारे जानकारे हासिल कर सकते हैं। मेरी एक महासिक पत्रिका है ग्रहोंकाकेल जिसका लेखन और प्रकाशन मैं करता हूँ। लेकिन हम मन्जिल पर तब पहुँचेंगे जब आप उसके सदस्य बनने के लिए परियास करेंगे। आप अपने जीवन में हर पल व्यस्त रहें और बस रहें। इसी आशा और उमीद के साथ आपको जो लोग English कैलेंडर में विश्वास करते हैं उनको Happy New Year Advance में। आप हमारे 2019 के राश्य फुल को अलग से भी देख सकते हैं जिससे आपको बहुत सारे जानकारे बिल पाएगी। आज के लिए बस इतना ही मुझे अपनी वानी को विराम देने के लिए इजाज़त दीजिए। प्यार भरा नमस्कार और आश्रवाद। जीवन बे हम सबको समस्याएं जरूर आती हैं। जैसे बरसात में हम छाता खोलते तो बरसा थोड़ी बंद होती हैं। लेकिन हम नहीं भीगते हैं तो हम अपने बचाव के लिए ऐसा कौन सा उपाय करें जो हमारे जिन्दगी में आ रही या आने वाले तकलिफों को कम या खत्म कर सकता है इसके लिए आप मुझसे अपने शेहर में पर्सनली बिल सकते हैं 19th October को गुडगावा जिसे हम गुरुगराम के नाम से आजकल जानते हैं 20th October को राची जारखन 21st October कोलकाता 26th और 27th October को में दिली बे रहूँगा 28th October को मॉंबई में और वही 29th October पुने और 30th October को भोबाल बे रहूँगा इन शेहरों में या इसके आसपास अगर आप रहते हैं और मुझसे पर्सनली मिलना चाहते हैं तो आप सभी का स्वागत है इसके लिए appointment की procedure को पूरा करने के लिए मैं आपको तीन नंबर दे रहा हूँ जिस पर आप contact करके अपने पूरे procedure को जानके आप मुझसे मिल सकते हैं इन नंबर पर आप contact कर सकते हैं आपको बहुत बहुत शुब कामना है मुझे आप सभी का इंतजार रहेगा आज के लिए तरह ही इजाज़े दीजिए नवशकार और प्यार भरा आशेरबाद हम सबकी जिन्दगी पे छोटी बड़ी समस्यां जरूर आती है लेकिन अगर समस्या शब्द बना है तो solution यानि समाधान शब्द भी बना है अगर आपको अपने job, education, business, पारिवारिक जिन्दगी अपने personal life या फिर और किसी तरह की कोई तकलीफ है तो हम उसका समाधान जोतिश और आध्यात्म से निकाल कर आपको दे सकते हैं इसमें मैं आ रहा हूँ आपके शहर आपसे मिलने के लिए आप 30 नवंबर को मुझसे नियू यॉर्क में मिल सकते हैं 1st and 2nd December को न्यू जर्सी 3rd December मैरिलेंड 4th December एटलांटा 5th December लोस आंजलेस 6th December लास वेगास इसके लिए आपको एक appointment की procedure से गुजरना होका जिसके लिए मैं एक number दे रहा हूँ वहाँ पर आप संपर करके अपना appointment बुक कर सकते हैं या फिर हमारी website ग्राहोंकाकेल.co.in पर जाकर भी आप अपना appointment ले सकते हैं number note करें 347-633-7511 आप अगर UK में रहते हैं तो आप उससे 7th December को Birmingham में मिल सकते हैं और 8 और 9th December को London में मिल सकते हैं इसके लिए मैं एक number दे रहा हूँ जिस पर आप contact करके अपना appointment बुक करवा सकते हैं number है 78650-942-76 इस पर आप contact करके अपनी सारी detail भी दे सकते हैं और appointment के procedure को जान सकते हैं तो आईए आप और हम मिलकर हमारी समस्याओं का समाधान कोचते हैं बहुत बहुत शुक्तावना है प्यार बरा नमस्कार और आशेरबाद